ये एक इंच अदरक का टुकड़ा आपके दांतों को मोती से भी ज़्यादा चमका सकता है। सफ़ेद मोतियों जैसे दांत किसको पसंद नहीं आते? इससे आखिर हमारी खूबसूरती और मुस्कुराहट में चार चांद जो लग जाते हैं। लेकिन क्या आपके दांत लापरवाही की वजह से, मीठा खाने से, कोल्ड ड्रिंक या फिर स्मोकिंग, अल्कोहल की वजह से पीले और भद्दे दिखने लगे हैं? अगर हाँ तो इसी के चलते धीरे धीरे दांतों में कीड़ा पड़ना भी शुरू हो जाता है और तकलीफ बढ़ भी जाती है। आज का ये जो नुस्खा है वो आपके दांतों को दो मिनट के इस्तेमाल से साफ करेगा, साथ ही सफ़ेद और चमकदार बनाएगा। इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको चाहिए होगा एक इंच अदरक का टुकड़ा। ये चीज़ भले ही दिखने में छोटी लगे, लेकिन अगर आपने इसका इस्तेमाल एक बार अपने दांतों पर कर लिया तो आप खुद चौंक जाएंगे कि आपके दांत कितने सफ़ेद और चमकदार बन गए हैं, वो भी इतने कम पैसों में। आपको इस तरह इसका रस निकाल के अलग कर लेना है। फिर आपको लेना है कुछ इतनी ही मात्रा में टूथपेस्ट। आपको इस नुस्खे में इस तरह का सफ़ेद रंग का ही टूथपेस्ट लेना है, यानी कि बिना किसी फ्लेवर का। इसके बाद आपको इसमें डालना है एक पिंच के बराबर नमक और फिर अंत में इसमें ऐड करें दो से तीन बूंदे सरसों के तेल की। ये अगर आपके दांतों में कीड़ा पड़ गया है या फिर मसूड़ों में दर्द सा रहता है तो उसे दूर करता है। दोस्तों, इस नुस्खे में इस्तेमाल की गई सभी चीज़ें हर एक के घर में बहुत ही आसानी से मिल जाए ऐसी है, इसलिए इस नुस्खे को रोज़मर्रा में दोहराना भी बहुत ही आसान हो जाता है। इन चीज़ों को अच्छे से मिलाकर आपको एक टूथब्रश लेना है और फिर कुछ इतनी ही क्वांटिटी में इसे लेकर हल्का हल्का अपने दांतों और मसूड़ों को दो मिनट तक ब्रश करना है और फिर साफ पानी से वॉश कर लेना है। इस नुस्खे को रोज़ाना दोहराने पर आपके दांतों से पीलापन दिन ब दिन कम होता जाएगा और दांतों में अगर कीड़ा लगा है तो वो भी साफ हो जाएगा। इसी के साथ साथ आप रोज़ाना एक ग्लास पानी में आधा चम्मच सेब का सिरका यानी कि एप्पल साइडर विनेगर डालकर इस पानी से ब्रश करने के बाद कुल्ला करें। ये भी आपके दांतों को दो से तीन दिन के ही इस्तेमाल से पीलापन हटाने में मदद करेगा। अगर आपके पास ये नहीं है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप इसकी जगह आधे नींबू का रस भी मिला सकते हैं, ये भी इक्वली बेनिफिशियल है। तो आज ही इसे एक बार आजमाएं और आपको कैसा रिजल्ट मिला मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।